Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूँ काव्या और ये है फ्रेंड्स मेरा ब्यूटीफुल अडीनियम का प्लांट। ये ग्राफ्टेड अडीनियम का प्लांट है और अडीनियम देखिए अभी भी ब्लूमिंग कर रहे हैं। तो विंटर्स पूरी तरह हमारे यहाँ स्टार्ट नहीं हुआ है, अभी भी ठंड जो है उतनी जितनी होनी चाहिए शुरू नहीं हुई है। तो ये जो प्लांट आप देख रहे हो इसे मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया था, कुछ पाँच प्लांट मैंने परचेज़ किया था और दो देखिए मैंने एक ही पॉट में ग्रो किया है क्योंकि ये बहुत छोटे प्लांट थे। और आज देखिए फ्रेंड्स इस पॉट की हालत क्या हुई है, आप देख सकते हो ये पॉट क्रैक हो चुका है, यानी अडेनियम बहुत ही अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं और अब टाइमिंग है इसे रीपॉट करने का। तो अभी जो है मैं इसे सोच रही हूँ रिपॉट नहीं करूँगी क्योंकि अडेनियम्स अभी जो है विंटर्स में डोमेंसी में होते हैं। तो मैं सोच रही हूँ अभी और एक डेढ़ महीना वेट करूँ, उसके बाद इसे एक नया पॉट दूँ और जितने भी मेरे अडेनियम है छोटे जो बेबी प्लांट्स हैं उन्हें अलग अलग पॉट में शिफ्ट करूँ। सो फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले हैं इस खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट के बारे में और इस प्लांट का नाम है lark Daisy. इसे ब्राज़ीलियन बैचलर्स बटन या Brazilian button flower या फिर porcupine flower भी कहते हैं। ये एक बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावरिंग प्लांट है। देखा जाए तो फ्रेंड्स ये एक तरह का वीड है, तो आपके एरिया में या आपको कहीं ये रोड साइड प्लांट दिख जाएगा। ये एक मेडिसिनल प्लांट है, इसके काफ़ी सारे मेडिसिनल यूजेस है। तो हो सकता है आपके एरिया में जो मेडिसिनल नर्सरी है या बॉटनिकल नर्सरी है उसमें भी आपको ये प्लांट मिल सकता है। मैं इस प्लांट को लाई थी गवर्नमेंट नर्सरी से, जिसका वीडियो भी मैंने आपके साथ शेयर किया था, जो गवर्नमेंट नर्सरी से जो मैंने प्लांट्स परचेज़ किए थे, तो वहीं से मैं इस प्लांट को लेकर आई थी। दो, दो प्लांट मैं लेकर आई थी और दोनों ही बहुत ही अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं। इसके फ्लावर्स जब खिल जाते हैं तो लगभग सात से दस दिन तक लास्ट करते हैं। तो बहुत ही ब्यूटीफुल ये फ्लावर्स है। तो आपको ऐसा कोई प्लांट चाहिए जिनके फ्लावर्स लास्ट करे काफ़ी दिन तक, तो इस प्लांट को आप ज़रूर कंसिडर कर सकते हो। और आप देख सकते हो काफ़ी सारे बर्ड्स फॉर्मेशन हो रहे हैं इस प्लांट पर। तो लगभग पाँच से छः महीने हो चुके हैं इस प्लांट को मेरे गार्डन में आए हुए और अब जाके ये बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग पे आया है। तो इसकी केयर बहुत ही सिंपल है फ्रेंड्स, कोई बहुत ही ज़्यादा इसकी केयर करने की हमें ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ी सी केयर में ये प्लांट बहुत ही अच्छी ग्रोथ करता है। इस प्लांट को आप एज अ ग्राउंड कवर भी ग्रो कर सकते हो या आप चाहो तो इसे हैंगिंग बास्केट में भी ग्रो कर सकते हो। आप देख सकते हो इसकी ब्रांचेस सारी नीचे लटक रही है, तो हैंगिंग बास्केट में भी ये प्लांट काफ़ी खूबसूरत दिखेगा। ये एक पेरिनियल फ्लावरिंग प्लांट है जो लगभग आपको पूरे साल फ्लावरिंग दे सकता है। और इनके पत्ते देखिए फ्रेंड्स कितने खूबसूरत है। तो इनके पत्तों को जब आप हल्का सा मसलते हो तो इनमें से पाइनएप्पल की खुशबू आती है। तो बहुत ही ब्यूटीफुल इसके पत्ते होते हैं। तो फ्लावर्स और पत्ते दोनों ही खूबसूरत होते हैं जो कि अपने हमारे गार्डन में बहुत ही खूबसूरती ऐड कर सकते हैं। और ये ग्रोथ भी बहुत ही अच्छी करता है। आप अगर इसके टाइम टू टाइम प्रूनिंग करोगे तो बहुत ही अच्छी ग्रोथ करता है। और इसकी जो फ्लावरिंग की जो टेक्निक है फ्रेंड्स वो आगे मैं आपको बताऊंगी। बहुत ही ब्यूटीफुल मुझे लगा है इसका फ्लावरिंग का जो पैटर्न है। और आप देख सकते हो ये जो पॉट है इसमें मैंने तीन प्लांट ग्रो किए हैं। ये देखिए मैक्सिकन पिटूनिया लगा है, कलांचू और ये डेजी का प्लांट लगा हुआ है और तीनों ही बहुत ही अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं। तो इसे कोई बहुत बड़े पॉट की भी ज़रूरत नहीं है, छोटे पॉट में भी ये बहुत ही ईजीली ग्रो करता है। सॉइल की बात कर ले तो फ्रेंड्स इस प्लांट को मॉइस्ट वेल ड्रेन्ड सॉइल पसंद है, तो इस प्लांट को आपको बिल्कुल भी ड्राई सॉइल नहीं देना है। तो जब भी आप इसकी सॉइल बनाते हो तो आप उसमें थोड़ा सा कोकोपीट भी ऐड कर सकते हो। तो मैंने जो इस प्लांट को सॉइल दिया है वो है फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी, जो मैं अपने सभी प्लांट्स को देती हूँ। बट अगर हम थोड़ा भी पानी देने में देरी करते हैं तो इस प्लांट को थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है फ्रेंड्स। तो आप जब भी इस प्लांट की सॉइल को बनाएं तो थोड़ा सा कोकोपीट ऐड कर लीजिए ताकि इसे टाइम टू टाइम मॉइस्चर मिलते रहे। और पानी की बात कर ले तो फ्रेंड्स इसे आपको डेली वाटरिंग करना होगा। अगर आप कोकोपीट यूज़ करते हो तो आप सॉइल को चेक करके पानी दीजिएगा। मैंने कोकोपीट ऐड नहीं किया है तो मुझे इसे डेली वाटरिंग करना होता है। पानी अगर थोड़ा भी हम डिले कर देते हैं तो इसके पत्ते सारे झुक जाते हैं, तो हमें टाइम टू टाइम इसे वाटरिंग देना होगा ताकि ये अपनी जो ग्रोथ है वो अच्छी तरह से कर सके और फ्लावरिंग भी अच्छी तरह कर सके। सनलाइट की बात करें तो फ्रेंड्स ये एक फ्लावरिंग प्लांट है तो सनलाइट की ज़रूरत तो इसे है, बट इसे आफ्टरनून की सनलाइट बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मैंने इसे एक ऐसे लोकेशन पे रखा है जहाँ पर इसे लगभग तीन से चार घंटे की ही धूप मिलती है, यानी ग्यारह बजे से लेकर एक या दो बजे तक की ही धूप इसे मिलती है। तो अगर हम इसे आफ्टरनून की सनलाइट में रखेंगे तो ये प्लांट थोड़ा स्ट्रेस में चला जाता है, पत्ते अपने झुका देता है। तो आप इसे मॉर्निंग की या इवनिंग की सनलाइट दे सकते हो। सनलाइट काफ़ी ज़रूरी है ताकि अच्छी फ्लावरिंग कर सके। फर्टिलाइज़र की बात करें तो मैंने कोई इसे स्पेशल फर्टिलाइज़र नहीं दिया है जो कि मैं अपने सभी प्लांट्स को देती हूँ। वर्मी कंपोस्ट मंथली मैं इसे एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट देती हूँ और एक स्पून मैं इसमें बोन मिल ऐड करती हूँ और एक स्पून नीम खली और half spoon seaweed granules add करती हूँ और कभी कभार इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र ऐड करती हूँ। बस इतने फर्टिलाइज़र में ये बहुत ही अच्छी ग्रोथ तो कर ही रहा है और अभी आप देख सकते हो काफ़ी सारे फ्लावरिंग बड्स इस पर बन रहे हैं। तो कोई स्पेशल फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है। एक वीड है फ्रेंड्स तो इसे कोई स्पेशल फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है, बट हम इसे पॉट में ग्रो कर रहे हैं इसीलिए हमें कुछ फर्टिलाइज़र इसे देना ज़रूरी है। तो आप इसमें थोड़ा सा कंपोस्ट अगर ऐड करोगे तब भी ये प्लांट काफ़ी अच्छी ग्रोथ और फ्लावरिंग करेगा। प्रोपगेशन की बात कर ले तो आप इसे सीड से और कटिंग से दोनों ही तरीके से प्रोपगेट कर सकते हो। तो जब फ्लावर सूख जाता है तब इनमें सीड्स ग्रो होते हैं। तो जब सीड्स ब्राउन कलर के हो जाए तो वो मैच्योर हो जाएंगे, तब आप इनके सीड्स कलेक्ट करके रख लीजिए। और कटिंग से भी बहुत ही ईजीली ये ग्रो हो जाता है। तो इसकी कुछ कटिंग्स मैंने ग्रो की है।
तो आप देख सकते हो ये जो है ये कटिंग ही है फ्रेंड्स। तो तीन कटिंग्स मैंने लगाई थी इसकी और तीनों ही बहुत ही अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं। तो कटिंग्स पर अभी तक फ्लावरिंग नहीं हुआ है, बट ग्रोथ अभी चल रही है, तो आप इसे कटिंग से भी बहुत इजीली प्रोपोगेट कर सकते हो। पेस्ट की बात कर ले तो फ्रेंड्स मैंने इस पर एक ही पेस्ट देखा है, वो है मिली बग्स। तो मिली बग का अटैक इस प्लांट पर होता है, तो आपको टाइम टू टाइम इस पर नीम ऑयल का स्प्रे करते रहना होगा। नीम ऑयल दोनों ही काम करता है, पेस्टिसाइड और फंगीसाइड का। तो वैसे कोई फंगस का अटैक तो मैंने इस प्लांट पर देखा नहीं है, मिली बग का अटैक देखा है। तो अगर हम time to time neem oil spray करेंगे तो ये प्लांट हेल्दी ग्रो करता रहेगा। और आप देख सकते हो फ्रेंड्स ये फ्लावर सूख चुका है, तो अब ये जो है आप देख सकते हो पेटल्स ये सारे गिर जाएंगे और अब इसमें सीड्स फॉर्म होने लगेंगे। तो अगर आप चाहो तो इसके सीड्स कलेक्ट कर सकते हो और अगर आप सीड्स नहीं चाहते हो तो इसकी डेड हेडिंग कर दीजिए ताकि प्लांट और काफ़ी सारे फ्लावर्स आपको प्रोड्यूस करके दे। प्रूनिंग की बात कर ले तो आप इसके जैसे ही फ्लावर्स कंप्लीट हो तो आप इसे प्रून कर दीजिएगा थोड़ा, ताकि ये बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग कर सके। और इसका जो फ्लावरिंग टेक्निक मैंने आपको बताया था वो अभी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो इसका जो फ्लावरिंग टेक्निक है वो बहुत ही ब्यूटीफुल है फ्रेंड्स। जैसे कि आप देख सकते हो ये एक ब्रांच है और ब्रांच पर आपको और छोटे-छोटे ब्रांचेस देखने मिलेंगे और जितने छोटे ब्रांचेस है उस पर आपको फ्लावरिंग बड देखने मिलेगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये एक छोटा सा ब्रांच है और उस पर कली बन रही है। और आगे हम देखेंगे तो देखिए अपोजिट साइड्स में दो ब्रांचेस बनती है और दोनों पर ही फ्लावर बर्ड्स आपको देखने मिलेंगे। तो एक ब्रांच पर आपको ढेर सारे फ्लावर्स देखने मिलेंगे। तो जब इनके फ्लावर्स सब एक साथ खिलते हैं तो बहुत ही ब्यूटीफुल वो ब्रांच दिखता है। सो ये थी फ्रेंड्स कुछ इन्फॉर्मेशन lark Daisy के बारे में। आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। ये प्लांट काफ़ी खूबसूरत है फ्रेंड्स, ज़रूर आप अपने गार्डन में इसे ऐड कीजिएगा। आई होप आपको ये प्लांट मिल जाएगा। नर्सरीज पर शायद ही मुश्किल है और ऑनलाइन भी मैंने चेक किया है तो ऑनलाइन भी शायद ये प्लांट आपको मिलेगा। तो ये बहुत ही रेयर प्लांट है, तो अगर आपको मिलता है तो ज़रूर आप इसे अपने गार्डन में ऐड कीजिएगा। तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो। इन्फॉर्मेशन कैसा लगा lark Daisy पर मुझे ज़रूर बताइएगा और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मिलते रहिएगा मुझसे मेरे हर वीडियो में। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए, हेल्दी रहिए and thanks a lot for watching my videos friends.